Hello guys and hope you all are doing well. मैं हूं आप लोगों का होस्ट एंड दोस्त पुनीत, और आज के वीडियो में मैं बात करने वाला हूं कि आप अपने Sony A7M3 या A7M4 को कैसे रिग कर सकते हो to get a best shooting style to your camera, और अपने कैसे कैमरे को एक सिनेमा कैमरे में कन्वर्ट कर सकते हो। तो मैंने ऑलरेडी इसके ऊपर एक पहले भी वीडियो बनाया था। मैंने अभी एक Cage खरीदा है Falcam का, जो है वो क्विक रिलीजिंग सिस्टम वाला Cage है, F22 quick releasing system इसे हम लोग बोलते हैं। और मैं इसको काफ़ी दिनों से यूज़ कर रहा हूँ एंड अभी रिसेंटली मैंने एक पूरा रिगिंग सेटअप बनाया है and I really love this rigging setup for my most of the shooting type of content. अब मैंने उसे कैसे रिगअप करा है मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। स्टार्ट करते हैं बिना वक्त गवाए। अगर आप आए चैनल पे फर्स्ट टाइम तो कर लें चैनल को सब्सक्राइब, फॉलो कर लें मेरे Instagram एंड फेसबुक पे। शुरू करते हैं guys, let's get started. Now guys, सबसे पहले I just want to show you, मैंने यहाँ पे Aceent का एक वीडियो इमेज ट्रांसमीटर परचेज किया था और ये मैंने यहाँ पे कनेक्ट किया हुआ है। और ये मेरा वायरलेस फोकस पुलिंग सिस्टम जो आप यहाँ देख सकते हो, ये मैंने एक पूरा एक बहुत ही अच्छा रिग बना रखा है टू पुल माई फोकस और to do most of my focus pulling और वायरलेस मॉनिटरिंग स्टफ। तो शूट्स के टाइम पे ये डायरेक्टर मॉनिटर और डीओपी मॉनिटर भी बन जाता है मोस्ट ऑफ the cases में, ठीक है। तो मैं इसको नीचे रख देता हूँ अभी। Now let's talk about the rig. तो मैंने यहाँ पे uh, सबसे पहले तो मैं Cage की बात करूँ तो गाइज मैंने ये जो Cage परचेज़ किया है ये है Falcam की तरफ से आता है और uh, ये क्विक रिलीजिंग सिस्टम वाला Cage है और इसकी एक्सेसरीज है। मुझे देखिए जैसे ही मुझ, अगर मुझे ये हैंडल हटाना है, ठीक है, ये टॉप हैंडल हटाना है, मैं प्रेस करूँगा बटन को और झट से मेरा टॉप हैंडल ये मेरे हाथ में आ गया। मुझे ये साइड ग्रिप हटानी है, मैं प्रेस करूँगा बटन को और ये मेरा साइड ग्रिप हाथ में आ गया। मुझे इसे लगाना है वापस तो मैं प्रेस करूँगा, प्रेस करने की ज़रूरत नहीं है, मैं जस्ट इसको इस तरीके से स्लाइड करूँगा और ये लग गया। और मुझे इस टॉप हैंडल को फिर से लगाना है तो मैं इस तरीके से स्लाइड करूँगा और ये यहाँ पे लग गया है, राइट। तो ये बहुत ही अच्छा क्विक रिलीजिंग सिस्टम है। और मैंने जो है Cage खरीदा हुआ है तो मैंने A7M3 पे Cage लगा रखा है यहाँ पे, राइट। और Cage के ऊपर ये सारी एक्सेसरी लगा रखी है। तो साइड हैंडल है, ठीक है, कि इस तरीके से अगर आपको होल्ड करके शूट करना हो। टॉप हैंडल है अगर आप लोअर एंगल से शूट कर रहे हो या एक्स्ट्रा और ग्रिप चाहिए, ठीक है। साथ साथ में यहाँ पे मेरी ये पावर बैंक कनेक्टेड है और ये एक एलईडी लाइट भी है। तो ये आता है नाइट कोर की तरफ से। नाइट कोर एक बहुत ही अच्छी ब्रांड है, इसके ऊपर मैंने एक वीडियो ऑलरेडी बनाई है। तो ये एक टेन थाउजेंड एम एच का पावर बैंक भी है, साथ साथ में एक बाई कलर एलईडी लाइट भी है। तो मैंने इसको ऑन करा है एज you can see, ठीक है। और इसके नीचे मैंने एक क्विक रिलीजिंग बेस प्लेट लगा रखी है यहाँ पे, ठीक है। तो मैं जस्ट इसे इस तरीके से स्लाइड करूँगा और ये जाके मेरे कैमरे पे कनेक्ट हो गया। और यहाँ से जो पावर केबल है, because of ये एक पावर बैंक भी है, तो मैं मेरे कैमरे को भी चार्ज करता हूँ साइमल्टेनियसली, इस फोकस पुलिंग मोटर को भी चार्ज करता हूँ। तो मैं जस्ट इस तरीके से इसे यहाँ पे कनेक्ट कर दूंगा मेरी पावर टाइप सी केबल को। नाउ मेरी जो फोकस पुलिंग मोटर है वो ऑन हो गई है। इसके साथ साथ में जो इसमें से मैं यूएसबी केबल कनेक्ट करके मेरे कैमरे में कनेक्ट करूँगा तो मेरा कैमरा भी जो है साइमल्टेनियसली इससे चार्ज होना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये एक बहुत अच्छा पावर बैंक है, साथ साथ में एलईडी लाइट है तो लो लाइट में काम आती है, साथ साथ में एक तरीके से मेरा पावर बैंक भी बन जाती है और मेरे कैमरे और कुछ एक्स्ट्रा डिवाइसेस को भी पावर अप कर देती है। इसके साथ साथ मैं यहाँ पे साइड पे, इस साइड वाले हैंडल पे मैंने मेरा इमेज ट्रांसमीटर लगा रखा है जो कि आ, मेरे एचडीएमआई केबल से कनेक्ट हुआ है मेरे कैमरे पे और डायरेक्टली ट्रांसमिशन दे रहा है to my to my monitor, जो कि मैंने यहाँ मॉनिटर कनेक्ट किया हुआ है। ठीक है, अब मॉनिटर तो चलो कनेक्टेड है जो कि मेरे डायरेक्टर के पास रहेगा, बट एक बड़ा मॉनिटर मुझे भी चाहिए जिसे हम लोग डीओपी मॉनिटर बोलते हैं। तो डीओपी मॉनिटर के लिए मैंने क्या करा हुआ है, मैं यहाँ पे जो यहाँ पे आपको एक you know एक ओपन ब्रैकेट नजर आ रहा होगा स्मार्टफोन का, तो इस ब्रैकेट को मैंने यहाँ पे कोल्ड शू माउंट पे कनेक्ट किया हुआ है और उसमें मैं अपने 6.7 इंच का मोबाइल फ़ोन कनेक्ट करता हूँ जो कि अराउंड 1500 निट की ब्राइटनेस वाला मोबाइल फ़ोन है। और इस Aceent का ट्रांसमीटर जो है, ये वाला जो ट्रांसमिशन सिस्टम है, ये पांच डिवाइसेस को वायरलेसली फीड दे सकता है। तो ये तो मेरा डायरेक्टर मॉनिटर बन गया और डीओपी मॉनिटर के लिए मैं सीधे इसमें मेरा फ़ोन कनेक्ट करूंगा, वायरलेसली वाईफाई से फ़ोन को कनेक्ट करूंगा और उस पर जो है वो ट्रांसमिशन आ जाएगा मेरे कैमरे का डायरेक्टली वायरलेसली, तो कि जो कि मुझे मॉनिटरिंग करने में हेल्प करेगा और एक्सपोजर और बेसिक चीज़ें पता करने में भी हेल्प करेगा। नीचे की तरफ मैंने जो है वो रेल लगा रखी है सिक्स इंचेस वाली, सो ये बेस रेल है, ठीक है। रेल के नीचे अब इस रेल के ऊपर अगर मुझे इसको शोल्डर माउंट बनाना हो तो अपना शोल्डर माउंट पैड लगा करके और आगे दो शोल्डर माउंट के लिए हैंडल लगा करके इसे शोल्डर माउंट भी बना सकता हूँ। तो ये मेरा शोल्डर माउंट सेटअप भी बन जाएगा। साइमल्टेनियसली ये रेल जो है वो थोड़ा सा नीचे सपोर्ट करती है अगर मुझे कुछ और एक्सेसरीज इस पर माउंट करनी हो। जैसे मैंने यहाँ पे मेरी फोकस मोटर माउंट करी हुई है, फोकस पुलर माउंट करा, फोकस पुलर की मोटर माउंट करी हुई है, तो मैं जैसे ही इसे घुमाऊंगा एज you can see मेरी जो मोटर है वो भी मूव कर रही है और मेरे फोकस को पुल कर रही है। तो मैं इस फोकस पुलिंग सिस्टम को एज एन फोकस पुल करने के लिए भी यूज़ करता हूँ, साथ साथ में जूम इन जूम आउट करने के लिए भी, जूम को भी पुलिंग करने के लिए यूज़ करता हूँ। तो इस मोटर को अगर जूम वाले लेंस पे लगा दूंगा तो मेरा जूम इन भी जो है वो इस पुलिंग मोटर से कंट्रोल हो जाएगा। तो इस तरीके से भी मैं बहुत बारी इस सिस्टम को यूज़ करता हूँ ऑन दी सेट और ऑन दी शूट्स। जब आप इसे इस तरीके से रिगअप करेंगे ना तो आपको बड़ी स्टेबिलिटी फील होगी अपने कंटेंट में जब आप हैंडल शूट करते हो, बिकॉज ये जो दोनों साइड हैंडल है ना ये काफ़ी अच्छी ग्रिप देते हैं over the period of shoots और आपका हाथ बहुत अच्छे से बैठ जाएगा इनके साथ में और आप काफ़ी अच्छे से अपने वीडियोस को शूट कर पाओगे। That's why I really love this setup और I really used it for I really used it for most of my content जब मैं शूट करता हूँ अपने वीडियोस को। तो ये था अबाउट कि आप कैसे रिगअप कर सकते हो अपने कैमरे को और एक बहुत ही कूल सिनेमा कैमरे में कन्वर्ट कर सकते हो। अगर आप लोगों को पसंद आया हो तो डेफिनेटली लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में सब चीज़ों के ऐड किए हुए, तो जाके आप जरूर चेकआउट कर लीजिएगा। Thank you so much guys for watching this video. Stay tuned and keep shooting.